आदरणीय पिंटू जी जो हम लोगों के सीतामढ़ी से सांसद हैं, वो हमारे दल के हैं।
आपकी पार्टी में भी खटपट हो गई है।
और क्षेत्रीय दल में नीतीश कुमार जी एक बहुत बड़े विश्वसनीय चेहरा है।
हम्म, हम्म।
उनके चेहरा को आज योग्य कौन है? तो योग्यता के आधार पे, प्रशासनिक हो, राजनीतिक हो, सामाजिक हो, ये अनुभव के आधार पे
सुनील पिंटू तो कह रहे हैं कि मोदी जी बहुत बेहतर है।
नहीं, उन्होंने अपनी भावना को कहा कि अगर कांग्रेस वाले अगर इस चीज को यही नंद किशोर यादव जी, यही जितने मंत्री वो पीएम मटेरियल भी कहते थे तो किस बेस पे कहते थे?
नमस्कार, आप देख रहे हैं SSI Tube, मैं देवेंद्र सिंह लड्डू। कहते हैं कि चुनावी सरगर्मी काफ़ी तेज हो गई है। 2024 से देश के लोकसभा, आम सभा आप कह सकते हैं कि देश के तमाम नागरिकों का मत और वोटिंग करना है। वो वोटिंग होगा देश के प्रधानमंत्री के लिए। कौन बनेगा प्रधानमंत्री वो तो जनता जनार्दन तय करते हैं। लेकिन इस बीच जदयू में फिर से एक बगावत शुरू हो गई है, खटपट शुरू हो गई है। वो बगावत हुई है वहाँ सीतामढ़ी के सांसद हैं जो कि पहले भारतीय जनता पार्टी के रह चुके नेता, वरिष्ठ नेता हैं सुनील कुमार पिंटू जी ने। सुनील कुमार पिंटू जी ने क्या कुछ कहा है, आ, हम सीधे सीधे चलते हैं। जदयू के प्रदेश सचिव हैं स वैशाली के प्रभारी बने हुए अंजनी पटेल जी से सीधे सवाल जवाब करते हैं। आपकी पार्टी में भी खटपट हो गई है।
देखिए, जहाँ पार्टी में लोकतांत्रिक व्यवस्था होती है तो उन सब पार्टियों में चलते रहता है, चूँकि ये प्लेटफॉर्म है, सब अपनी अपनी बातों को रखते हैं, तो इसको आप प्रेस के लोग हैं इसलिए आप खटपट कह सकते हैं, लेकिन ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया का एक मजबूत स्तंभ माना जाता है।
एक एक विवाद आया है, बातचीत हुआ है, वो है सीतामढ़ी के सांसद है सुनील कुमार पिंटू जी ने मोदी है तो मुमकिन है जमकर तारीफ किए हैं। और साथ में जब उनके कार्यालय आप उनको जब देखिएगा तो एक तरफ नीतीश कुमार, दूसरी तरफ सुनील कुमार पिंटू और सबसे मज़ेदार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर है। अब तो कुछ लग रहा है।
देखिए, ऐसा है कि माननीय नरेंद्र मोदी जी हम लोगों के प्रधानमंत्री हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं, और जो सर्वोच्च पदों वाला व्यक्ति होता है उसका निश्चित तौर पे सभी लोग सम्मान करते हैं, चूँकि उन्हीं के देख रेख में, उन्हीं के नेतृत्व में देश चलता है। लेकिन आदरणीय पिंटू जी जो हम लोगों के सीतामढ़ी से सांसद हैं, वो हमारे दल के हैं और उन्होंने नीतीश कुमार जी के प्रति भी श्रद्धा में कोई कमी नहीं दिखाई है। उन्होंने कहा है कि नीतीश कुमार जी का जो सोचने का, काम करने का तरीका है, विजन है, वो अव्वल नंबर का है। और उन्होंने ये कहा है कि भाई मोदी है तो मुमकिन है वाले बातों पर अगर कांग्रेस ध्यान नहीं देती है, कांग्रेस जिस तरह से हम लोग इंडिया अलायंस का काम किए और इंडिया अलायंस मिलके ही मोदी जी को हम लोग सत्ता से बेदखल कर सकते हैं, इसलिए कांग्रेस वाले को पीछे रह के क्षेत्रीय दलों को आगे करके, और क्षेत्रीय दल में नीतीश कुमार जी एक बहुत बड़े विश्वसनीय चेहरा है, उनके चेहरा को आज पूरा देश ही नहीं पूरे विदेश में भी सराहा जाता है।
एक मिनट, एक मिनट का सवाल है। आप कहते हैं कि महागठबंधन मोदी जी को हटाने के लिए तीन स्थानों से हार गए, अब क्या होगा?
देखिए, हार जीत तो लगा रहता है, लेकिन आप एक चीज़ गौर करिएगा कि जब पूरा वोट का परसेंटेज देखेंगे तो चार करोड़ नब्बे लाख कांग्रेस पार्टी को वोट आई है और चार करोड़ इक्यासी लाख रुपए इक्यासी लाख वोट बीजेपी को आई है। तो नौ लाख वोट तो बीजेपी को कम पड़ा है। इसका मतलब यह है कि देश में अभी भी लोगों का ये सोच है कि नीतीश कुमार जी अगर इंडिया अलायंस का नेतृत्व करते, सुप्रीमो रहते और देश को आगे लेके जाने की दिशा में काम करते और ये चारों विधानसभा में अगर अलायंस सही से काम कर लेता इंडिया अलायंस तो निश्चित तौर पे ये नौ लाख जो वोट कम आया है ये अठारह लाख हो जाता तो बीजेपी हार जाती।
तो कांग्रेस के कांग्रेस के तो लोग स्वीकार कर रहे हैं कि ये जो हार हुई है वो नीतीश कुमार की वजह से हार हुई है।
नहीं, कांग्रेस के लोगों को स्वीकार करना भी पड़ेगा। कारण ये है कि नीतीश कुमार जी का जो विजन है, जो उनका काम है, वो पूरे दुनिया को दिखाई पड़ रहा है। भारत के एक लोग जान रहे हैं कि नीतीश कुमार जी आज के डेट में एक ऐसे स्वच्छ छवि के इंसान हैं, एक ऐसे स्वच्छ छवि वाले विजनरी लीडर हैं जो देश को अनेकों योजनाओं के साथ, चाहे वो पिछड़ा हो अति पिछड़ा हो, अगड़ा हो तगड़ा हो, बैकवर्ड क्लासेज हो, ओबीसी समाज के सबको आगे लेके चल के ही देश को यूनाइट किया जा सकता है। और नीतीश कुमार जी ने बार बार ये कहा भी चुनाव के दरमियान कांग्रेस पार्टी को कि चूंकि आप अलायंस का निर्धारण किया लेकिन आप उसको संचालन नहीं कर रहे हैं ठीक से, आप चुनाव पे ध्यान दे रहे हैं, तो निश्चित तौर पे अगर कांग्रेस इस चीज़ को ध्यान देती तो अलायंस के आधार पे सब जगह जहाँ जहाँ वोट का ऐड होता, हम लोग निश्चित तौर पे मोदी से हम लोग, Modi ji is good man, उनसे हमारा कोई विरोध नहीं है बिल्कुल, लेकिन उनकी नीति अच्छी नहीं है, गरीबी बढ़ती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, जो उन्होंने वादा किया वो कर नहीं रहे हैं।
स्वीकार कर रहे हैं। एक और फैसला, एक अहम फैसला ये है, सुप्रीम कोर्ट ने 370 जो जिस तरह जो कश्मीर में था अनुच्छेद को अब पूर्ण रूप से सही ठहरा है। कहीं ऐसा नहीं कि महागठबंधन झटका में आ गए।
नहीं नहीं, महागठबंधन झटके में क्यों आएगा? तो जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि 370 सही था, तो सुप्रीम कोर्ट ने तो ये भी कहा था कि नोटबंदी खराब था।
हाँ।
सुप्रीम कोर्ट ने तो ये भी कहा है कि देश में अराजकता का माहौल है, आपसी सांप्रदायिक हमेशा हर जगह भड़क रहा है, तो इसको भी तो नोटिस लेना पड़ेगा। लेकिन सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि भाई आप जो है 370 हटाया है वो सही है, तो जो विधि सम्मत बातें हैं, 370 हटाना तो कोई बच्चे का खेल था नहीं, उसके आधार पे कानूनी सम्मत सब बात हुई, उसके आधार पे लद्दाख को अलग किया गया, कश्मीर को अलग किया गया।
हम्म। अब तो सितंबर में चुनाव होने वाला है।
कश्मीर में हाँ तो ठीक है, वहाँ घोषणा हो ही गई है।
हाँ। आप सही मानते हैं ना, आपके पार्टी सही मान रहे हैं ना?
हाँ बिल्कुल, हमारी पार्टी सही मानती है, हमारे नेता किसी सही चीज़ में कभी अरंगा नहीं डालते, हमारे नेता जो सच्चाई है उसको कहते हैं।
एक सवाल और है, महागठबंधन में अभी भी एकजुटता का परिचय नहीं है, ये आपको स्वीकार करना ही पड़ेगा। एक तरफ जदयू अलग है, कांग्रेस पार्टी अलग है, ममता बनर्जी अलग है, आरजेडी है, तो आप किसको आप स्वीकार कीजिएगा? आपको लग रहा है कि बिहार से जो चेहरा, जो प्रधानमंत्री बनने के लिए जो कह रहे हैं, सही में लग रहा है क्या? आपकी दावा क्या कर रहे हैं?
देखिए, एक चीज़ तो समझना पड़ेगा कि प्रधानमंत्री होते कौन है, किस उस उस पद के योग्य कौन है। तो योग्यता के आधार पे, प्रशासनिक हो, राजनीतिक हो, सामाजिक हो, ये अनुभव के आधार पे माननीय नेता नीतीश कुमार सर्वोपरि हैं, इसको कोई भी इनकार नहीं कर सकता है।
हम्म। कांग्रेस,
कांग्रेस तो एक चूँकि बड़ी पार्टी है, पुरानी पार्टी है, इसलिए लेकिन लेकिन कांग्रेस स्वीकार नहीं किया, लेकिन इंडिया अलायंस का गठबंधन बनाने का सारा श्रेय उन्होंने नीतीश कुमार जी को ही दिया।
वो स्वीकार तो नहीं कर रही है, आप कह रहे हैं। हम्म।
और उनको ये उनके ताकत का, उनके छवि का एहसास हो रहा है कि नीतीश कुमार जी जब तक आगे नहीं आएँगे, चूँकि नरेंद्र मोदी जी एक बड़े चेहरा है और इनके पास धन, बल, जन, सोशल मीडिया की कोई कमी नहीं है।
हम्म। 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 आपके महागठबंधन में भी है।
हमारे महागठबंधन में देखिए, वो तो एक अलग प्रोसेस हो गया जिसकी आप बात चर्चा करने चाहते हैं, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि हमारे नेता नीतीश कुमार में कोई ऐसा आप डिफॉल्ट नहीं दिखा सकते हैं जो उन्होंने कहा सो किया।
हम्म। जी।
बिहार को आज कहाँ से कहाँ लेके चले गए, ये आपको समझने की जरूरत है।
नीतीश कुमार की पार्टी आपकी पार्टी जदयू है, एक साथ में है, संबंध है, बढ़िया से बरकरार है।
हाँ बिल्कुल।
कहाँ है? सुनील पिंटू तो कह रहे हैं कि मोदी जी बहुत बेहतर है।
नहीं, उन्होंने अपनी भावना को कहा कि अगर कांग्रेस वाले अगर इस चीज़ को फॉलो नहीं करते हैं तो जनता जो मोदी है मुमकिन है उस पर मोहर लगाएगी।
हम्म।
उन्होंने आगाह किया है कांग्रेस पार्टी को और वो अपने उन्होंने अपने दल का बचाव भी किया है, अपने नेता के प्रति उन्होंने श्रद्धा भी प्रकट किया।
हाँ। हाँ। हम्म।
उन्होंने कहा है कि अगर जब तक आप इंडिया अलायंस में क्षेत्रीय दलों को और उन क्षेत्रीय दलों में साथ साथ नेता नीतीश कुमार जब को जब तक आगे नहीं लाएंगे तब तक आपको उनको हटाना संभव नहीं है, उन्होंने ये कहा है।
ठीक है, देश का अगला प्रधानमंत्री कौन? एनडीए बनाम महागठबंधन या आप कह सकते हैं इंडिया, कौन
देखिए, अब तो हम जिस दल के हम तो उसी की बात करेंगे, लेकिन मैं इतना लेकिन मैं इतना जरूर चाहता हूँ कि बिहार का बेटा, बिहार की माटी का लाल, जिसने बिहार को एक स्वर्णिम अवसर की ओर लेके जाने का कार्य किया, जिसका नाम है नीतीश कुमार, अगर वो प्रधानमंत्री बनते हैं तो हम बिहारियों के लिए गौरव की बात होगी और सारे बिहारवासियों के लिए, क्योंकि नीतीश कुमार जी को यही सुशील मोदी, यही नंदकिशोर यादव जी, यही जितने मंत्री वो पीएम मटेरियल भी कहते थे, तो किस बेस पे कहते थे?
प्रधानमंत्री कौन?
वो जानते थे कि इनके पास काम करने का तरीका है और जितना उन्होंने काम किया आज उसी को नरेंद्र मोदी जी अपना रहे हैं। आपको मालूम, एक लाइन में बता देता हूं कि 10 लाख का उद्यमी योजना, 10 लाख का उद्यमी योजना से समझ रहे बिहार के कितने?
हम्म, हम्म। इस पर बहस हम लोग करेंगे अंजनी जी। फिलहाल तो आपकी जदयू पार्टी में टूट के कगार पर है, ये आपको स्वीकार करना ही पड़ेगा। जिस तरह आपके सांसद हैं नीतीश कुमार के करीबी है सुनील कुमार पिंटू जी, वो तारीफ करना नरेंद्र मोदी को कहीं ना कहीं दाल में कुछ काला नजर आ रहा है, ये आपको स्वीकार करना ही पड़ेगा।
देखिए सुनील, देखिए अभी तो हमने भी कहा कि नरेंद्र मोदी जी अच्छे इंसान हैं, हम तो ये नहीं कहेंगे खराब इंसान लेकिन उन्होंने जो वादा किया वो नहीं निभाया।
स्वीकार कर रहे हैं ना?
बेरोजगारी बढ़ गई, गरीबी बढ़ गई, उन्होंने जितने भी योजना लाया सब दिखाई नहीं पड़ रहा है। वो सिर्फ किसकी बात करते हैं?
हम्म।
धार्मिक बात करते हैं।
हम्म।
वो किसकी बात करते हैं? विदेश की बात करते हैं, जिससे ना आपको फायदा ना हमको फायदा है। धर्म हम भी हिंदू हैं, आप भी हिंदू हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अभी भी राग लोग अपना रहे हैं कि इस बार भी लग रही है नहीं, बल्कि पूर्ण विश्वास है कि अगर कांग्रेस इस तरह का उठापटक करेगी तो फिर से नरेंद्र मोदी की सरकार और खुद प्रधानमंत्री बनेंगे। ऐसा साटू आप देखते रहिए। जय हिंद।